Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों रीजनिंग की क्लास लेकर के आया हूं, पूरा वीडियो देखिएगा। इसी टाइप के क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं बार बार एग्जाम में, तो ये प्रश्न आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है आठ इक्यासी चौसठ क्वेश्चन मार्क। बहुत अच्छा सवाल। अगर मैं आपको ये होमवर्क के लिए दे दूं तो मुझे नहीं लगता कि 90% बच्चे इस प्रश्न का आंसर, 90% बच्चे इस प्रश्न का आंसर दो मिनट में दे देंगे। अगर आप एक मिनट से कम समय में आंसर दे रहे हैं तभी तो आपकी तैयारी है, ये बात आप जानते हो, क्योंकि हमें एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट से कम टाइम मिलता है और हम दो मिनट में भी नहीं कर पा रहे, तो हमारी तैयारी अभी बहुत पीछे है। देखो, जब आपने आठ देखा तो दिमाग में तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि ये दो की पावर तीन है। जब इक्यासी देखा तो तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए तीन की पावर चार है। जब चौसठ देखा तो ये चार की पावर तीन है। और जब आपने यहां पे संख्या देखी तो इन्हीं लॉजिकों से तो आप बनाएंगे, इन्हीं लॉजिक से तो बनाएंगे। देखो यहां कितना था, दो था, यहां तीन हो गया, यहां चार है तो यहां पांच हो जाएगा। क्लियर? यहां तीन था तो चार हो गया, अब यहां तीन है तो यहां भी चार हो जाएगा। और पांच की पावर चार, पांच की पावर चार का मान होता है 625, मतलब यहां कौन सी संख्या आ जाएगी, 625। जिसको नहीं पता पांच की पावर चार का मान 625 होता है, अभी नोट कर लेना अपनी नोटबुक में, ठीक है। 625 प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 24 है 126 48 क्वेश्चन मार्क। अब आपने 24 को देखा ना तो दिमाग में क्लिक होया कि नहीं होया कि पांच की पावर दो माइनस वन है, क्योंकि पांच की पावर दो का मान 25 माइनस वन कर देंगे तो 24। क्लिक हो जाना चाहिए दिमाग में इतनी देर में। तो यहां देखो पांच की पावर तीन प्लस वन है, पांच की पावर तीन का मान 125 और ये प्लस वन कर देंगे तो 126। पहले तो माइनस वन हुआ फिर प्लस वन। अब यहां पे आ जाओ, ये सात की पावर दो माइनस वन है क्योंकि सात की पावर दो का मान उनचास माइनस वन अड़तालीस। जिस संख्या की पावर दो किया था उसी संख्या की पावर तीन, तो जिस संख्या की पावर दो कर रहे हैं तो उसी संख्या की पावर तीन करेंगे, यानी कि सात की पावर तीन करेंगे। पहले माइनस फिर प्लस, पहले माइनस तो फिर प्लस, ठीक है। सात की पावर तीन का मान होता है भाई तीन सौ तैतालीस और उसमें कर देंगे हम प्लस वन तो ये हो जाएगा तीन सौ चौवालीस। किस ऑप्शन में है ध्यान से देखिए, तीन सौ चौवालीस आपके सी ऑप्शन में। प्रश्न का सही जवाब आपको मिल गया। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है, एक घड़ी एक बजे एक बार, दो बजे दो बार, तीन बजे तीन बार, ऐसे ही लगातार हर घंटे बजती है, तो एक दिन में वह कुल कितनी बार बजेगी? एक दिन में, एक दिन की अगर उसने बात की है तो एक दिन में होते हैं चौबीस घंटे, चौबीस घंटे होते हैं ना एक दिन में। तो पहले घड़ी में टाइम कहां से शुरू होगा? एक से। पहले एक बजे बजेगी ऐसे ही, फिर दो बजे, फिर तीन बजे, ऐसे ही कितने घंटे होते हैं घड़ी में? बारह, बारह घंटे होते हैं ना। तो पहले एक से लेकर बारह तक का हम निकाल लेंगे, जो एक से लेकर बारह तक का निकल के आएगा, फिर से दोबारा एक से लेकर बारह तक का निकल के आएगा वही, तो चौबीस घंटे का हो जाएंगे ना। तो इसमें हम क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो इसका निकल के आएगा ना उसी में दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one divided by two. चलिए एन का मान कितना है, एन का मान कितना भाई, एन का मान आपको पता है कितना है, एन का मान आपके पास बारह है, नहीं पता तो बता दे रहा हूं, एन का मान आपके पास बारह है, एन का मान बारह इंटू एन का मान बारह है, बारह में जोड़ देंगे एक तो तेरह हो जाएगा। एन का मान बारह लिख लिया ना मैंने, जो अंत वाली संख्या होती है वही एन का मान बारह इंटू एन में जोड़ देंगे एक, यानी कि बारह में जोड़ देंगे एक, तेरह डिवाइडेड बाई टू है। अब दो से कटा दूंगा मैं इस बारह को तो छह बार में, तेरह छिंग अठहत्तर, ये कितने का निकल के आ गया? बारह घंटे का। अभी इसमें दो से तो मल्टीप्लाई हमने नहीं किया, ये बारह घंटे का निकल के आ गया अठहत्तर। अब चौबीस घंटे के लिए फिर से अठहत्तर रहेगा, तो इसीलिए तो दो से मल्टीप्लाई करना है, इसका दो गुना अठहत्तर का दो गुना दो अट्ठे दो अट्ठे सोलह का छह कैरी का वन, दो सत्ते चौदह कैरी का वन पंद्रह, यानी कि एक सौ छप्पन हो जाएगा। कितनी बार बजेगी? एक सौ छप्पन बार, एक सौ छप्पन, जो कि हमारे बी ऑप्शन में दिया गया। सभी को आंसर मिल गया। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, शाम को साढ़े चार बजे घड़ी की दो सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा? शाम को साढ़े चार बजे, ठीक है। अगर मैं यहां पे एक घड़ी आपको समझाने के लिए ऐसे ही बना लेता हूं, ये बारह हो गया, ये छह, ये तीन हो गया, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह, एक दो चार पांच सात आठ, ठीक है। उसने बोला है साढ़े चार बजे, साढ़े चार बजे मिनट की सुई छह पे होगी और जो घंटे की सुई है वो साढ़े चार पे होगी, पांच और चार के बीच में होगी। ये वाला कोण पूछा है उसने, कितने डिग्री का कोण बनेगा यहां पे। चलिए मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं कि एक मिनट में छह डिग्री का कोण बनता है। जब एक मिनट में छह डिग्री का कोण बनता है तो पांच मिनट में कितने डिग्री का कोण बनेगा? तीस डिग्री का पांच मिनट में कोण बनेगा, ठीक है। पांच मिनट में तीस डिग्री का कोण बनेगा। जब पांच मिनट में तीस डिग्री का कोण बन रहा है पांच मिनट में, पांच मिनट में कितना बना भाई? तीस डिग्री का। अब देखो ये कितना समय है, यहां पे देखना ये कितना समय है, ठीक है। उसने बोला साढ़े चार बजे घड़ी के दो सुइयों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, ये वाला कोण उसने पूछा है। साढ़े चार बजे घंटे की सुई साढ़े चार और पांच के बीच में होगी और मिनट की सुई हो जाएगी छह पे, ठीक है, यही तो रहेगा। चलिए साठ माइनस तीस डिवाइडेड बाई दो, समझना जो मैं सिखाना चाह रहा हूं उसे समझना बस, ठीक है, क्योंकि यहां पे आप नहीं समझे तो गलत भी कर सकते हो। आप देखो गलत कर दोगे तो फिर आंसर ही गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा कि नहीं, आंसर भी तो गलत हो जाएगा। अब जब दो से आप इस तीस को कटाते हो तो ये कितनी बार में कटेगा? पंद्रह बार में। पंद्रह बार में कटेगा कि नहीं कटेगा? पंद्रह बार में कटेगा। अब पंद्रह बार में जब ये कट गया तो साठ, यानी कि एक घंटे में साठ, तो साठ को आप क्या करोगे? घटा दोगे पंद्रह को, पैंतालीस बचेगा, यानी कि आंसर हुआ कितना? पैंतालीस। क्लियर है? अब मैं जो बात यहां पे लिख रहा हूं नोट कर लेना। मिनट की सुई, मिनट की सुई आगे तो माइनस करते हैं, याद रखना माइनस करते हैं, ठीक है। मिनट की सुई यहां पे लिख लेना, मिनट की सुई आगे तो माइनस करते हैं, मिनट की सुई पीछे, पीछे तो प्लस करते हैं, ठीक है। अब हमारी मिनट की सुई यहां पे आगे थी तो हमने क्या किया है? माइनस किया है, और मिनट की सुई पीछे होती यानी कि यहां पे होती, ठीक है, यानी कि साढ़े सात का टाइम होता तो आगे होती, तो हम क्या करते हैं वहां पे उस कंडीशन में प्लस करते हैं। तो ये बात अगर आपको नोट है तो आप आसानी से कर दोगे, यानी कि साठ में से उसको टाइम को आप माइनस कर दोगे यहां पे जो आया है। अब देखेंगे अगला सवाल, इसका आंसर हमारा पैंतालीस हो जाएगा, सी ऑप्शन। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, तीन अलार्म दस, पंद्रह, तीस मिनट के अंतराल पर बजते हैं, यदि वह एक साथ सुबह नौ बजे बजते हैं तब फिर कितने बजे बजेंगे? ठीक है, देखो ऐसा क्वेश्चन रहे दस पंद्रह तीस, दस पंद्रह और तीस का आपको एलसीएम ले लेना है। एलसीएम लेने के बहुत सारे ट्रिक्स हैं, मैंने वीडियो भी बनाए हैं, लेकिन जो सबसे बढ़िया तरीका है वो है बेसिक तरीका, यानी कि दो से कटाओगे ये पांच बार में, ये नहीं कटेगा, ये पंद्रह बार में। अब दो से नहीं कटेगा ना, पांच से कटा लो, पांच से कम पांच, पांच त्रिक का पंद्रह, पांच त्रिक का पंद्रह, तीन से कटा लो, सवाल खत्म। ठीक है, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह दूने का तीस, कितना निकल के आया भैया एलसीएम? तीस निकल के आया। यानी कि सुबह में ये नौ बजे बजी थी एक साथ, अब कब बजेंगी? तीस मिनट के बाद। तीस मिनट का मतलब है कि नौ बज के तीस मिनट पर, यानी कि साढ़े नौ बजे बजेंगी। पहला ऑप्शन हो गया सही जवाब। क्लियर है ना सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, ए बी तथा सी ऐसे कथन हैं कि अगर ए तथा बी दोनों सत्य हैं तब सी असत्य है। याद रखना, जब ए प्लस बी, जब ए प्लस बी दोनों सत्य हैं, दोनों सत्य हैं तब सी, तब सी असत्य है। ठीक है, तब सी असत्य है, ये बात नोट कर लेना। और उसने बोला है कि ए हमेशा सत्य है, ये जो ए है ये हमेशा सत्य है, ए हमेशा सत्य है। चलो अब प्रश्न में क्या करा, इनमें से कौन सही है, ऑप्शन की तरफ चलते हैं। बी हमेशा सत्य है, बिल्कुल भी नहीं, उसने तो मना ही किया है, उसने तो केवल ए के लिए बोला कि हमेशा सत्य है। अगर सी सत्य है तब भी असत्य है, सी तो सत्य है ही नहीं, सी तो असत्य है, ये भी गलत। सी हमेशा सत्य है, सी तो असत्य है, ये भी गलत। अगर सी असत्य है तब भी सत्य है, जब सी असत्य है तब भी हमारा सत्य की कंडीशन में आ रहा है, तो डी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। तो दोस्तों बिना लाइक किए मत जाना और बिना शेयर किए मत जाना, इतना काम कर देना हमारे लिए, लाइक और शेयर। जो बच्चे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करोगे तो आपके लिए हमारे वीडियोस के सभी नोटिफिकेशन मिलते चलेंगे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।